सब्सक्राइब कीजिए af study class channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो स्टूडेंट्स, आज हम kksha 9 की प्रश्नावली 6.3 है, उससे पहले दो उदाहरण दिए गए हैं, उदाहरण नंबर 7 और उदाहरण नंबर 8 दिया गया है। तो दोनों उदाहरण मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा, तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखिए उदाहरण नंबर जो 7 है, इसमें हमें दिया गया है कि आकृति के अंदर क्यूटी लंबवत है पी आर पे। जहां पर ये लंबवत का चिन्ह होता है उसका मतलब वहां पर 90 डिग्री का कोण बनता है। तो क्यूटी लंबवत है पी आर, तो हम यहां पर लिख लेंगे कि जो क्यूटी है, चलिए यहां पर लिख लेते हैं क्यूटी लंबवत है पी आर के ऊपर। अब क्यूटी कौन सी है, ये है क्यूटी, ये जो लाइन है ये पी आर जो लाइन है इसके ऊपर लंबवत है, यानी कि यहां पर ये 90 डिग्री का कोण बन रहा है, ये है 90 डिग्री का कोण। अब ये लंबवत है तो ये कोण 90 डिग्री का होगा। इस कोण का नाम क्या है, इस कोण का नाम है क्यू टी आर। तो ये हो गया कोण क्यू टी आर, ये है 90 डिग्री जो कि हमें दिया है, हम ये चीज लिख सकते हैं। उसके बाद में दो कोण और दिए गए हैं, टी क्यू आर 40 डिग्री है जो कि यहां पर है, और एस पी आर है 30 डिग्री, ये कोण है। तो हमें एक्स और वाई ज्ञात करना है। तो देखिए मैं आपको एक सिंपल सा तरीका ही बता देता हूं इसका कि हमें एक्स वाई कोण ज्ञात करने हैं। तो ये है एक्स यहां पर और ये है यहां पर, ये कोण तो है वाई, ये वाला, और ये कोण है एक्स। तो ये हमें ज्ञात करना है। पहले हम एक्स ज्ञात कर लेते हैं। एक्स कैसे ज्ञात करेंगे, हम एक देखिए इसमें एक ऐसा त्रिभुज लेंगे जिस की त्रिभुज हमें पता है कि त्रिभुज के तीनों जो कोण होते हैं उनमें से अगर दो कोण हमारे पास में दिए गए हो तो तीसरा कोण हम ज्ञात कर सकते हैं। तो यहां पर हम ऐसा त्रिभुज लेंगे जिसके अंदर दो कोण दिए हुए हैं और x का मान हम ज्ञात कर सकते हैं। तो हम देखिए इसमें से ये त्रिभुज लेंगे जिसके अंदर क्यू टी आर ये त्रिभुज लेंगे। इसके अंदर ये कोण 40 हो गया, ये 90 हो गया और ये x हो गया। तो दो कोण दिए गए हैं, तीसरा हम ज्ञात कर सकते हैं, तो x का मान निकाल लेंगे। इसको अलग तरीके से मैं बनाऊं तो ये इस तरह से है, ये त्रिभुज इस तरह से ये त्रिभुज हो गया। यहां पर ये 90 डिग्री वाला कोण है जिस ये T है, और ये जो Q है यहां पर ये Q है, ये 40 डिग्री का है, और तीसरा जो है वो X है। तो इसको मैंने अलग बना के आपको बता दिया कि ये, ये त्रिभुज इसके अंदर हम लेंगे जिसका नाम है क्यू टी आर। तो यहां पर हम लिखेंगे कि त्रिभुज हल में, हल के अंदर त्रिभुज क्यू टी आर में, अब त्रिभुज के तीनों कोणों का जो योग होता है वो 180 होता है, तो हम तीनों कोणों को प्लस कर लेंगे। तो एक तो हो गया 40 प्लस 90 प्लस एक्स बराबर में 180 डिग्री आएगा। इसका कारण लिख सकते हैं कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। तो ये इसका कारण लिख देंगे। तो हमने तीनों कोणों को प्लस किया और बराबर में 180 लिख दिया। 90 प्लस 40 130 हो जाएंगे। 130 प्लस में x बराबर में 180, 130 ये माइनस में हो जाएगा तो x बराबर 180 में से माइनस कर देंगे 130, तो x का मान आ गया 50 डिग्री। ये तो हो गया x का मान। अब इसमें से y का हमें मान ज्ञात करना है। Y देखिए y कहां पर आता है, अगर y के अंदर हम ये त्रिभुज लें Q P S, अगर ये ले तो इसमें देखिए यहां पर पूरा कोण ये नहीं है और ऊपर वाला कोण भी नहीं है, तो ये त्रिभुज तो हमें लेना नहीं है। हम ऐसा त्रिभुज देखेंगे जिसके अंदर या तो दो कोण दिए हुए हो या हम बहिष कोण से इसको ज्ञात कर सकते हैं। तो देखिए हम ये मान लेते हैं कि ये जो y है वो बहिष कोण है और अंदर वाले दो कोण ये हैं, तो ये त्रिभुज लेंगे। तो इसको मैं एक बार दोबारा बना के आपको बताऊं तो ये देखिए कुछ इस तरह से है, ये हो गया और ये हो गया, यहां पर ये y है। हमने ये त्रिभुज नहीं लिया, ये सिर्फ इधर वाला ये त्रिभुज जो है ये लिया है। तो ऊपर P लिखा हुआ है और यहां पर R लिखा हुआ है, ये Y है जहां पर S लिखा हुआ है। तो ये त्रिभुज लेंगे P S R या P R S। तो हम लिखेंगे कि यहां पर लिखेंगे कि त्रिभुज P R S में, इस त्रिभुज के अंदर ये कोण R जो है वो X है और P जो है वो 30 डिग्री दिया गया है। तो हम Y ज्ञात कर सकते हैं क्योंकि जो बहिष कोण होता है यानी बाहर वाला कोण, त्रिभुज के बाहर का कोण, वो अपने अंदर वाले जो दो, सामने वाले जो दो कोण होते हैं उनके योग के बराबर होता है। तो यानी इन दोनों का योग y के बराबर होगा। तो हम लिखेंगे कि y के बराबर होगा दोनों कोण का योग 30 प्लस x, 30 प्लस x y के बराबर होंगे क्योंकि बहिष कोण है वो अंदर वाले जो सामने वाले दोनों कोण होते हैं उनके योग के बराबर होता है। तो हम लिख देंगे कि बहिष कोण अपने अंतराभिमुख कोण के कोणों के योग के बराबर होता है, बराबर होता है। जो बहिष कोण है वो अंदर वाले अंतराभिमुख कोण के योग के बराबर होता है। तो हमने लिख दिया y की जगह y लिखेंगे क्योंकि y का मान ज्ञात करना है, 30 की जगह 30 प्लस x का मान यहां पर हमने जो ज्ञात किया है यहां से लिख देंगे, x का मान 50 है तो यहां पर आ गया 50, 30 प्लस 50 80 हो जाएंगे, तो y का मान आ गया 80 डिग्री। तो ये हमें दो कोण है वो ज्ञात करने थे इस क्वेश्चन के अंदर, उदाहरण नंबर 7 के अंदर। तो मैंने आपको बता दिया है कि कौन से आपको दो त्रिभुज लेने हैं और किस तरह से आपको मान ज्ञात करना है। इसके बाद में चलिए शुरू करते हैं इसका उदाहरण नंबर 8।
अब देखिए इसका उदाहरण नंबर आठ। उदाहरण नंबर आठ है, थोड़ा सा कठिन क्वेश्चन है, आप इसे ध्यान से समझिए क्वेश्चन को कि इसमें क्या दिया गया है और हमें क्या करना है। इसमें दिया गया है कि ए बी सी एक त्रिभुज है, ए बी सी ऊपर वाला त्रिभुज ये है, इसमें ए बी और ए सी को क्रम से ई और डी तक बढ़ाया गया है। इसकी देखिए ऊपर वाले त्रिभुज की ए बी जो भुजा है इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाया ई तक, और ए सी जो भुजा है इसको आगे बढ़ाया डी तक, ये हमें दिया गया है। यदि सी बी ई, कोण सी बी ई देखिए, ये सी, उसके बाद में ये बी और ये ई, सी बी ई, ये जो कोण है इतना, ये कोण, और B C D, B C D ये कोण, यानी कि इधर वाला ये पूरा और ये कोण पूरा, ये कोण के समद्विभाजक क्रम से बी ओ, इन दोनों का, इस कोण का समद्विभाजक और इस कोण का समद्विभाजक है, इसका समद्विभाजक तो बी ओ लाइन, जो बी ओ लाइन है वो इस कोण की समद्विभाजक है, यानी कि इस कोण को दो भागों में बांट रही है। और ये जो कोण है इस कोण का समद्विभाजक सी ओ, सी ओ जो लाइन है वो है, यानी इस कोण को दो भागों में बांट रही है। तो ये दोनों कहां पर मिलते हैं, ओ पर मिलते हैं। तो इसमें ये लिखा है बिंदु ओ पर मिलते हैं। हमें सिद्ध करना है कि बी ओ सी बराबर, बी ओ सी कौन सा हो गया, बी ओ सी, ये जो कोण है, ये जो कोण है वो न, बराबर में सिद्ध करना नब्बे माइनस एक बटे दो B A C. B A C कौन सा है, बी ए सी, ये कोण, ये बी ए सी है। तो ये चीज हमें सिद्ध करनी है। तो देखिए इस क्वेश्चन को आप ध्यान से देखना, जैसा मैं आपको बताऊं तो देखिए सबसे पहले हम ये लिखेंगे कि जो बी ओ है, मैं आपको एग्जाम्पल से समझाता हूं इस चीज को कि समद्विभाजक क्या चीज है, समद्विभाजक को किस तरह से लिखा जाता है। तो देखिए आप, समद्विभाजक का मतलब क्या होता है। मान लीजिए एक रेखा है, इस रेखा पे हमने ये कोण बनाया, कोई भी रेखा के ऊपर, सीधी रेखा के ऊपर जब ये कोण बनता है तो ये 180 डिग्री का होता है, हम जानते हैं। इस कोण को मैं एकदम बीच में से काट देता हूं, बिल्कुल बीच से, यानी कि मैं कहूंगा, ये कहूंगा कि जो ए बी लाइन है, ये ए बी लाइन है, इसको सी डी इसका समद्विभाजक है, ए बी जो है इसका समद्विभाजक है सी डी, या हम ऐसे कह सकते हैं ये जो कोण है इस कोण का समद्विभाजक है सी डी। समद्विभाजक का मतलब हो गया जितना इधर है उतना ही इधर का है, यानी दोनों भाग क्या होंगे, बराबर है। ये इसको एक नंबर अगर दो नंबर हम नाम दें तो जितना एक नंबर कोण है उतना ही दो नंबर कोण है। समद्विभाजक का मतलब ये होता है सम माने समान, द्वि माने दो भाग, यानी समान दो भागों में विभाजित करना। तो दोनों समद्विभाजक जो लाइन होती है वो हर किसी भी कोण को दो भागों में विभाजित करती है, यानी वो दोनों भाग क्या होंगे, इधर वाला भी और इधर वाला, दोनों भाग बराबर होते हैं। अब समद्विभाजक को कैसे लिखते हैं, मान लीजिए ये हमारे पास में इस तरह से कोण बना हुआ है, यहां पर ये इसके अंदर कोण है और इसके बीच में एक लाइन हमने, ये समद्विभाजक लाइन है, तो ये समद्विभाजक जो लाइन है, हम इस चित्र की तरह से बना लेते हैं इसको। जैसे कि ये है, इधर वाली लाइन है हमारे पास में सी बी ई और ये इस कोण का समद्विभाजक है बी ओ। तो हम कहेंगे कि ये जो कोण बन रहा है, इस कोण का समद्विभाजक ये बीच वाली लाइन है और इस लाइन का नाम है बी ओ। तो समद्विभाजक को हम लिखते कैसे हैं, ये पूरा देखिए, ये जो अब इसमें दो कोण हो गए, एक इधर वाला हो गया, एक इधर वाला, दोनों बराबर होंगे क्योंकि ये लाइन क्या है, समद्विभाजक कर रही है। तो कोण नंबर एक और दो हमने नाम दे सकते हैं। अब जो कोण नंबर एक है उसको हम लिख सकते हैं कोण एक बराबर कोण एक को हम अगर आधा, ये, ये तो पूरा है, इसको अगर आधे रूप में लिखें तो कैसे लिखेंगे, आधा लिखेंगे। अब देखिए एक नंबर क्या है, पूरे कोण का आधा है। अगर दो नंबर की बात करें तो दो नंबर भी इस पूरे कोण का आधा है। तो अगर एक नंबर को हमें लिखना है तो एक नंबर क्या है, पूरे कोण का आधा। तो पूरा कोण का नाम क्या है, सी बी ई है। तो हम लिखेंगे कोण सी बी ई, यानी पूरा कोण है सी बी ई और एक नंबर क्या है, इसका आधा, सी बी ई का, ये तो आधा है, तो इसको हम एक बटे दो से गुणा कर देंगे तो ये भी आधा बन गया और ये भी आधा बन गया। तो बीच में बराबर का चिन्ह हम उसी चीज में लगाते हैं जब दोनों साइड की चीज बराबर हो। तो ये भी आधा है और ये भी आधा हो गया। कहने का मतलब ये है कि सी बी ई कोण का एक नंबर आधा है। तो इस तरह से हम समद्विभाजक, समद्विभाजक जब होते हैं तो उनको लिखते हैं। तो यही प्रोसेस हम इस क्वेश्चन के अंदर करेंगे। हम सबसे पहले क्या लिखेंगे कि जो बी ओ लाइन है वो इस कोण का समद्विभाजक है। इस कोण का नाम क्या है वो लिख देंगे। तो पहले हम ये लिखेंगे हल में, देखिए हल में कि बी ओ, बी ओ जो लाइन है वो इस कोण का, इस कोण का नाम क्या है, सी बी ई, कोण सी बी ई का समद्विभाजक है, समद्विभाजक है। मैं आपको सिंपल सा एक बात बताता हूं। अगर हमें बी ओ सी ये कोण ज्ञात करना है, जैसा कि हमें क्वेश्चन में दिया बी ओ सी, ये कोण अगर ज्ञात करना है तो कोई भी त्रिभुज के अंदर अगर ये एक कोण ज्ञात करना है तो उसके पहले ये दोनों जो कोण है वो हमारे पास में होने चाहिए। त्रिभुज के अंदर वाले दो कोण होंगे तो तीसरा हम ज्ञात कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, ये दो कोण निकालेंगे पहले, अंदर वाले त्रिभुज के अंदर वाले दो कोण। इसको एक नंबर नाम दिया, यहाँ पर इसको दो नंबर नाम देंगे, इसको तीन नंबर नाम दिया, इसको चार नंबर नाम दिया, आप जो मर्जी आपके नाम दे सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, त्रिभुज के अंदर वाले कोण ज्ञात करेंगे। कौन से, एक नंबर और तीन नंबर ज्ञात करेंगे। एक नंबर क्या है, एक नंबर है इस कोण का समद्विभाजक, यानी कि इस कोण का आधा। तो इस कोण का समद्विभाजक है बी ओ लाइन, तो B O C B E इस पूरे कोण का समद्विभाजक है। तो हम कोण नंबर एक हमें निकालना है क्योंकि त्रिभुज के अंदर का कोण है। तो त्रिभुज के अंदर वाला एक नंबर निकालेंगे तो एक नंबर जो कोण है वो किसका आधा है, वो है पूरे कोण का, इस पूरे कोण का, पूरे का नाम क्या है, कोण सी बी ई, इसका आधा है। इसको नाम दिया, सॉरी अभी अभी इसको समीकरण नाम नहीं देंगे, थोड़ा सा इसमें और चेंज करेंगे। अब देखिए कोण एक की जगह कोण एक, एक बटे दो की जगह एक बटे दो, इसको हम क्या लिख सकते हैं, सी बी ई। तो देखिए सी बी ई तो ये पूरा कोण है। पूरा कोण कैसे ज्ञात कर सकते हैं, ये एक सीधी लाइन है, इस सीधी लाइन अगर ये हम ये पूरा कोण इस तरह से बनाएं तो 180 का बनेगा, 180 का बनेगा। तो पूरा कोण क्या है, 180। अगर इसमें से हमें तो ये नीचे वाला इतना ही चाहिए, यानी कि इतना यहां से लेके यहां तक, तो ऊपर वाला क्या है उसको माइनस कर देंगे, पूरा 180 है उसमें से ऊपर वाला ये माइनस कर देंगे तो नीचे वाला बच जाएगा। ऊपर वाला क्या है y, इसमें से y को माइनस कर देंगे, तो सी बी ई की जगह ये लिख सकते हैं। अब इसको थोड़ा सा सरल करेंगे तो कोण एक बराबर, देखिए एक बटे दो को एक सौ अस्सी से गुणा करेंगे तो दो का भाग चला जाएगा 180 में, तो क्या आएगा 90, फिर माइनस का चिन्ह, y को एक बटे दो से गुणा करेंगे तो y बटे दो आ जाएगा। इसको नाम देंगे समीकरण नंबर एक। अब हमने क्या किया, बी ओ है वो सी बी ई का समद्विभाजक है, तो समद्विभाजक से हमने समीकरण एक बना ली। इसी प्रकार यहां पर लिखेंगे कि इसी प्रकार इधर वाला जो कोण है, इधर वाला कोण है उसका समद्विभाजक है सी ओ लाइन। अब समद्विभाजक है तो हम कोण नंबर तीन को कैसे लिख सकते हैं, कोण नंबर देखिए चार को भी लिख सकते हैं, लेकिन हमें कोण नंबर तीन चाहिए। क्यों? क्योंकि ये त्रिभुज के अंदर का कोण है, इसलिए, क्योंकि तो हमें ये ज्ञात करना है, ये ज्ञात करने के लिए त्रिभुज का अंदर वाला कोण होना जरूरी है। तो हम लिखेंगे कि सी ओ जो लाइन है वो इस पूरे कोण का समद्विभाजक है, तो हम लिखेंगे सी ओ कोण, इस कोण का क्या नाम है, इस कोण का नाम है B C D, B C D का समद्विभाजक है, समद्विभाजक है। आपको एक अपने दिमाग में एक इमेज बनानी है कि हमें ज्ञात क्या करना है। देखिए एक अगर इस तरह से एक त्रिभुज है तो उसमें से अगर ये कोण हमें ज्ञात करना है तो इसके लिए ये दो कोण होने जरूरी है। तो ये दोनों हम पहले ज्ञात कर रहे हैं, इस क्वेश्चन में हम ये दो कोण पहले ज्ञात कर रहे हैं, फिर हम ये कोण निकालेंगे। तो सी ओ है वो बी सी डी का समद्विभाजक है, यानी कि इस कोण का ये रेखा समद्विभाजक है। तो हम कोण नंबर तीन को कैसे लिखेंगे, जैसे हमने कोण नंबर एक को लिखा था। कोण नंबर तीन क्या है, बी सी डी, जो पूरा कोण है उसका आधा है, तो हम लिखेंगे आधे का मतलब होता है एक बटे दो, और किसका आधा है, बी सी डी का, तो कोण बी सी डी। अब इसको थोड़ा सा चेंज करके लिखेंगे, जैसे हमने एक सौ अस्सी माइनस वाई यहां पर लिखा है उसी तरह से यहां पर भी लिखेंगे। कोण तीन की जगह कोण तीन, एक बटे दो की जगह एक बटे दो, बी सी डी की जगह क्या लिख सकते हैं। अगर यहां पर देखिए एक सरल रेखा है सीधी, इस पे अगर ये पूरा कोण बनाया जाए तो 180 का बनेगा, तो हम लिख देंगे 180। अगर इसमें से ऊपर वाला ये z माइनस कर दे तो नीचे वाला बच जाए, यानी कि हमें क्या चाहिए, हमें इतना ही चाहिए, यहां से लेके यहां तक ये कोण चाहिए, लेकिन हमने तो पूरा ले लिया 180 पूरा आ गया। अगर हम ऊपर वाला इतना यहां से लेके यहां तक का माइनस कर दे तो नीचे वाला कोण है ये रह जाएगा। अब यहां से लेके यहां तक ये जो कोण है ये क्या है, z है, तो माइनस कर देंगे z को, तो क्या रह गया, नीचे वाला कोण रह गया जो हमें जरूरत है। अब इसमें भी हम जैसे यहाँ पर 90 माइनस वाई बटे दो आया है तो यहाँ पर भी यही आएगा, तो हम लिखेंगे कोण तीन बराबर एक बटे दो का भाग गुणा करेंगे 180 से तो दो का भाग चला जाएगा तो 90 आएगा, माइनस जेड को एक बटे दो से गुणा करेंगे तो जेड बटे दो आएगा। इसको नाम देंगे समीकरण नंबर दो। अब हम इसमें एक त्रिभुज लेंगे, कौन सा त्रिभुज, नीचे वाले लेना है। हमने नीचे वाले त्रिभुज का देखिए एक नंबर कोण ज्ञात कर लिया, यहां पर जो तीन नंबर कोण है ये ज्ञात कर लिया, तो हम इस त्रिभुज के तीनों कोणों को प्लस करेंगे, नीचे वाला जो त्रिभुज है वो लेंगे क्योंकि हमें ये कोण ज्ञात करना है। तो अब देखिए यहां पर मैं बता देता हूं आपको कि हमें नीचे वाला त्रिभुज लेना है जिसका नाम क्या है, बी ओ सी। तो हम लिखेंगे कि त्रिभुज बी ओ सी में इस त्रिभुज के तीनों कोणों को जोड़ना है। पहला कोण ये जोड़ लेंगे नीचे वाला जिसका नाम क्या है, बी ओ सी, ये बी ओ सी, तो कोण बी ओ सी प्लस दूसरा कोण कौन सा जोड़ेंगे, एक नंबर वाला जोड़ लेंगे, तो इसको एक नंबर डायरेक्ट लिख देंगे एक प्लस तीसरा कौन सा जोड़ेंगे, ये तीन, बराबर में 180 डिग्री होता है क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। ये बात आगे आप इसमें लिख सकते हैं। अब बीओसी तो हमें ज्ञात करना है, जैसे कि हमें क्वेश्चन में सिद्ध करनी है ये चीज, तो, तो इसको तो ऐसा ही रखेंगे। तो ये आ गया बीओसी प्लस कोण नंबर एक का मान जो हमने ज्ञात किया था वो लिख देंगे। क्या है कोण नंबर एक का, 90 माइनस वाई बटे दो है, तो इसको हम लिख देंगे 90 माइनस वाई बटे दो, ये है कोण एक का मान, और आगे प्लस का चिन्ह है। कोण तीन का जो मान है वो यहां से लिख देंगे 90 माइनस जेड बटे दो, तो यहां से लिखेंगे 90 माइनस जेड बटे दो बराबर में 180 आ जाएगा। ये आ गया। देखिए अब कोण बी ओ सी प्लस नब्बे प्लस नब्बे ये कितने हो गए, 180 माइनस वाई बटे दो ये हो गया, और माइनस में जेड बटे दो ये आ गया बराबर में 180। देखिए बराबर का बीच में यहां पर चिन्ह है तो इधर भी 180 प्लस में है और इधर भी, तो ये तो कट जाएंगे, तो पीछे क्या आ गया, बी ओ सी आ गया, और यहां पर वाई बटे दो है वो इस बराबर के चिन्ह के इस साइड में लेके आएंगे, तो बराबर का चिन्ह पहले लगा देंगे, इस ये माइनस का है तो इधर आके प्लस में वाई बटे दो हो गया, और ये भी माइनस में है तो इधर आके प्लस में जेड बटे दो हो गया। अगर मैं यहां पर एक बटे दो कॉमन ले लेता हूं, यानी कि इसको हम बी ओ सी बराबर, देखिए नीचे सबके दो है, यानी एक बटे दो को मैं कॉमन ले लेता हूं तो y प्लस जेड बच जाएगा, y प्लस जेड, यानी कि एक बटे दो है वो इनके नीचे से हमने निकाल लिया बाहर, तो एक बटे दो को हम बाहर ले लेंगे, इसके नीचे से ये एक बटे दो आ गया और यहाँ से कॉमन लेने का मतलब है दोनों में से एक बार ही निकलता है एक बटे दो, तो एक बटे दो बाहर आ गया तो y और z ब्रैकेट में रह गया। अब हमें देखिए जो सिद्ध करनी है चीज उसमें ये लेके आना कि BOC है, तो यहाँ पर हमारा BOC आ गया, लेकिन आगे 90 माइनस एक बटे दो भी आ गया, लेकिन BAC और 90 ये अभी तक नहीं आया। तो हम क्या करेंगे, वाई जेड को चेंज करेंगे। कहां से करेंगे वाई जेड को हम देखिए चेंज किस तरह से करेंगे, तो हम क्या करेंगे ऊपर वाला, अब देखिए इसमें एक चीज देखना कि BAC कहां पर है, BAC ये कौन है x, BAC ये कौन है, तो यहां से लेके आएंगे तो ये कौन से त्रिभुज में आता है, ऊपर वाले त्रिभुज में, जिसका नाम है ABC। तो हम लेंगे त्रिभुज ABC, यहां पे लिखेंगे अब त्रिभुज ABC में। अब ABC त्रिभुज है, उसके भी अगर तीनों कोणों को हम जोड़ते हैं, इसके तीन कोण क्या है, एक्स वाई जेड, तीनों को अगर जोड़ते हैं तो 180 होगा। तो हम लिखेंगे x plus y plus z बराबर में 180 डिग्री। कारण लिख सकते हैं कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। अब यहां हमें क्या चाहिए, y और z का मान चाहिए, यानी कि x नहीं चाहिए, तो y z को हम रखेंगे और x जो है इसको इधर ले आएंगे, तो पीछे यहां पर रह गया y प्लस z रह जाएगा और बराबर ये है 180, और x हमें यहां पर नहीं चाहिए, x इस साइड में लेके आएंगे तो माइनस में x बन गया। वाई जेड का मान यहां से रख देंगे, इसको नाम दे देंगे हम समीकरण नंबर तीन नाम दे देंगे और यहां पर चार दे देंगे। तो हम लिखेंगे समीकरण चार से मान समीकरण तीन में रखने पर, तो हम लिखेंगे कि समीकरण चार से y प्लस जेड का मान समीकरण तीन में रखने पर, हमें तो y और z का मान रखना है, तो y प्लस जेड इसकी जगह हम 180 माइनस एक्स रखेंगे, यहां पर y प्लस जेड है इसकी जगह हम ये रखेंगे, तो बाकी सेम रखेंगे। तो ये हो गया कोण BOC बराबर एक बटे दो और y प्लस जेड की जगह हमें क्या लिखना है, 180 माइनस एक्स लिखना है। ये लिख दिया। लिखने के बाद में अब देखिए ये आ गया कोण BOC बराबर एक बटे दो को 180 से गुणा करेंगे तो एक बटे दो गुणा एक सौ अस्सी और आगे बीच में माइनस का चिन्ह, एक बटे दो को x से गुणा करेंगे तो क्या आएगा, ये आ जाएगा एक बटे दो गुणा x, ये आ गया। अब इसका इसमें भाग दे दिया तो दो का भाग इसमें चला गया, नब्बे बन गया, तो ये आ गया कोण BOC बराबर ये आ गया नब्बे, यहां पर नब्बे आ गया माइनस ये आ गया एक बटे दो। X क्या है, x से ऊपर वाले त्रिभुज का ये कोण है, इस कोण का नाम क्या है, ये है तो x लेकिन इसका नाम क्या है, BAC नाम है इसका। तो इसकी एक x की जगह हम ये लिख सकते हैं कोण BAC। तो ये चीज हमारी सिद्ध हो जाएगी। देखिए ये दिया गया था BOC बराबर नब्बे माइनस एक बटे दो कोण BAC, तो ये चीज हमने सिद्ध कर दी। तो यहां पर ये लिख देंगे इति सिद्धम।
तो ये हो गया इसका उदाहरण नंबर आठ। ये थोड़ा सा कठिन है क्वेश्चन, यानी कि लंबा क्वेश्चन है, आप इसको ध्यान से समझिए, क्वेश्चन जरूर आपको समझ में आ जाएगा। फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो मैं आपका सॉल्यूशन करने की पूरी कोशिश करूंगा। मुझे कमेंट में जरूर बताएं आपको कोई प्रॉब्लम है तो उसका रिप्लाई जरूर करने की कोशिश करूंगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।